ये हम इंडिया में और स्टेट्स और Union टेरिटरीज क्यों नहीं बना सकते? जैसे 370 के हटने के बाद जम्मू एंड कश्मीर और Ladakh को दो अलग अलग Union टेरिटरीज में डिवाइड कर दिया गया था। Jammu and Kashmir with legislature, Ladakh without a legislature. पर इससे क्या फ़र्क पड़ता है? तो क्योंकि इस Union टेरिटरी के पास अपना खुद का legislature है, ये आगे जाके अपनी खुद की गवर्नमेंट फॉर्म कर सकती है और इसका एक चीफ मिनिस्टर हो सकता है। पर क्योंकि इसके पास कोई legislature नहीं है, इसकी कोई गवर्नमेंट या चीफ मिनिस्टर नहीं होगा, बल्कि ये सेंट्रल गवर्नमेंट के डायरेक्ट कंट्रोल में आएगी लेफ्टिनेंट गवर्नर के थ्रू। और इसीलिए Ladakh में प्रोटेस्ट हो रहे हैं। देखो, अगर खुद की लोकल गवर्नमेंट होती है तो Locals के इंटरेस्ट में कल्चर के हिसाब से लॉज और पॉलिसीज बनाते हैं। पर Ladakh में लोगों को डर है कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट डायरेक्ट लॉज बनाएगी तो वो ये नहीं कर पाएगी। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात ये कि Ladakh में 97% शेड्यूल्ड ट्राइब पॉपुलेशन है, पर इसके बावजूद Ladakh को Schedule एरिया का स्टेटस नहीं मिला है। अब ये क्या होता है? तो Constitution का जो Sixth Schedule है ये उन स्टेट्स को स्पेशल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है जिनमें ट्राइबल पॉपुलेशन है। अभी फिलहाल ये आसाम, मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा को मिला हुआ है। बेसिकली ये Schedule एक वीआईपी पास की तरह होता है जो लोकल ट्राइब्स को अपने खुद के रूल्स बनाने देता है लैंड यूज, एग्रीकल्चर, एजुकेशन पर, ताकि उनका रहन सहन प्रिजर्व और प्रोटेक्ट हो सके। और इसी राइट की डिमांड हो रही है Ladakh में। अब आप बताना, अगर Schedule एरिया डिक्लेयर करने के लिए 50% ट्राइबल पॉपुलेशन होनी चाहिए तो क्या Ladakh को Sixth Schedule की प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए या नहीं? और अगर नहीं तो क्या Ladakh का statehood डिमांड करना अपने कल्चर को बचाने के लिए सही है या गलत? बताना जरा।